नमस्कार मित्रों 91.2 एफएम पर आप सुन रहे हैं बदलते शहर की धड़कन हेलो हल्द्वानी। उत्तराखंड मुक्त विश्वविद्यालय का ये सामुदायिक रेडियो है और कार्यक्रम चल रहा है विश्वविद्यालय परिसर से और हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं डिपार्टमेंट ऑफ एजुकेशन में एसिसटेंट प्रोफेसर डॉक्टर देवकी सिरौला जी। देवकी जी, आपका बहुत बहुत स्वागत है हमारे इस कार्यक्रम में।
धन्यवाद मैम। हेलो हल्द्वानी के श्रोताओं को सादर नमस्कार।
तो दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं जिद्दू कृष्णमूर्ति, जो कि एक बहुत बड़े शिक्षाविद हैं। उनके शैक्षिक विचारों पर, उनकी प्रासंगिकता पर हम बात करेंगे आज। तो मैम, सबसे पहले मैं जानना चाहती हूँ कि उनके विचार जो है वो क्या थे और वर्तमान समय में हम देखते हैं कि जो हमारी शिक्षा व्यवस्था है, शिक्षा प्रणाली है, वो कहीं न कहीं एक कोई चूक उससे हो रही है कि बच्चों को वो अपने खांचों में ठीक से बैठा नहीं पा रही है या फिर उनमें वो जो तमाम सारे नैतिक गुण होने चाहिए, जो आदर्शवाद होना चाहिए, उसकी कमी हमको दिखाई देती है। क्या विचार दिए थे जिद्दू कृष्णमूर्ति जी ने?
जी मैम, जिद्दू कृष्णमूर्ति में सबसे पहले तो वर्तमान शिक्षा के संदर्भ में जो उन्होंने विचार दिए हैं कि उनके बारे में थोड़ा सा रेफरेंस देना चाहूंगी कि आज हम भारतीय शिक्षा शास्त्री जिद्दू कृष्णमूर्ति, जो विश्व प्रसिद्ध दार्शनिक एवं आध्यात्मिक विषयों के श्रेष्ठ लेखक थे, उनके शैक्षिक विचारों की प्रासंगिकता को समझेंगे कि उनके शैक्षिक विचार आज भी उतने ही अधिक प्रासंगिक हैं जितने बीसवीं सदी में थे। बीसवीं सदी के मनोवैज्ञानिक और शैक्षिक विचारों में जिद्दू कृष्णमूर्ति जी का मौलिक तथा प्रामाणिक योगदान है। जैसा कि शिक्षा मानव विकास का मूल साधन है, जो बालक के जन्मजात शक्तियों के स्वाभाविक विकास में योगदान देती है, बालक के ज्ञान और कला कौशल में वृद्धि कर उसे सभ्य, सुसंस्कृत व योग्य नागरिक बनाती है। जिद्दू कृष्णमूर्ति का मानना है कि इस लक्ष्य की प्राप्ति के लिए मात्र सूचनात्मक ज्ञान या पुस्तकीय ज्ञान पर्याप्त नहीं हो सकता, क्योंकि वर्तमान शिक्षा का स्वरूप प्रतिस्पर्धात्मक है। जीवन को व्यापक रूप से जाने बिना केवल दक्षता और क्षमता को पोषित करने में विद्यार्थी अधिकाधिक निर्दयी बनते जा रहे हैं, जिसके परिणाम स्वरूप विद्यार्थी शांतिप्रिय सहयोगी बनने के बजाय उग्र और अनुशासनहीन बन रहे हैं। विद्यार्थी जीवन रेस नहीं है, इसे समझने के लिए प्रतिस्पर्धात्मक शिक्षा के स्थान पर विद्यार्थियों को जीवन की शिक्षा मिले, जिससे वह बेहतर इंसान बन सके। जिद्दू कृष्णमूर्ति का मानना है कि प्रतिस्पर्धा रहित शिक्षा से ही आध्यात्मिक और भावात्मक एकता के मूल्यों का विकास होगा और भौतिकवाद के भटकाव से समाज को बचाया जा सकेगा। साथ ही अनैतिक और अमानवीय प्रवृत्तियों पर अंकुश भी लग सकेगा। दया और करुणा के भाव प्रस्फुटित होंगे तथा मन की संवेदना का विस्तार होगा। यदि हृदय में संवेदना होंगी तो चरित्र अच्छा होगा, जिससे घर, समाज एवं देश व विश्व में शांति बनी रहेगी।
जी, तो बहुत ही अच्छे विचार हैं जिद्दू कृष्णमूर्ति जी के अगर ये हमारे शिक्षा व्यवस्था में लागू हो जाएँ तो मुझे लगता है कि एक नई दिशा उसको मिलेगी। मैम हम देखते हैं कि जो हम पढ़ रहे हैं उसका हमारे वास्तविक जीवन से कोई लेना देना नहीं होता है।
जी मैम।
पढ़ाई एक अलग अलग रास्ते पे चल रही होती है, हमारी ज़िंदगी एक अलग ढर्रे पे होती है।
जी बिल्कुल।
तो क्या कोई पढ़ाई का हमारे जीवन से तालमेल बैठे, क्या ऐसी शिक्षा, ऐसी पढ़ाई क्या संभव है?
जी जी अवश्य मैम। इसमें इस संदर्भ में भी जिद्दू कृष्णमूर्ति ने शिक्षा को मात्र डिग्री प्राप्त कर रोज़गार प्राप्त करने का साधन नहीं माना है। उन्होंने आत्मज्ञान को जागृत करने पर अधिक बल दिया है, क्योंकि आत्मज्ञान में ही मानव जीवन की समस्त समस्या का समाधान छिपा है। आत्मज्ञान न होने के कारण ही शिक्षा और मानव जीवन का आपस में कोई संबंध नहीं है। आत्मज्ञान से ही मानव को आंतरिक संतोष और करुणा, दया, भातृत्व प्रेम आदि मानवीय जीवन के मूल्यों का बोध होता है, जो सुख और शांति से जीवन जीने के प्रेरणा के स्रोत हैं। इसीलिए कृष्णमूर्ति ने बालकों की शिक्षा में प्रतिस्पर्धात्मक शिक्षा के स्थान पर सबसे पहले स्व को समझने पर बल दिया है, विशेषज्ञों के निर्माण पर नहीं। वह कहते हैं कि शिक्षा का प्रयोजन केवल जीवन को समग्र रूप में समझना नहीं है, वरन शिक्षा का प्रयोजन यह भी है कि विद्यार्थी मृत्यु को भी पूर्ण रूप से समझ सके, क्योंकि शिक्षा वास्तविक जीवन का वह प्रतिबिंब है जिसमें बालक स्वयं का और समग्र मानवता का रूप देखता है और बालक महत्वाकांक्षा रहित होकर के संवेदनशील और सृजनशील बनता है।
जी तो बहुत ही अच्छी बात आपने बताई। आ, हम ये जानना चाहते हैं कि जीवन संघर्ष जो बच्चों के हैं, जो बालकों के हैं, आ, उसमें एक क्रिएटिविटी का भाव दिखाई देता है, उसमें कुछ करने का आ, और क्या हमें बनना है इसकी खोज जो कई बार विद्यार्थी नहीं कर पाता है, तो आपने स्व को जानने की बात भी कही है, तो क्या कहते हैं इस मामले में जिद्दू जी?
जी मैम। जी। जी, इससे जो जैसे कि हमारी वर्तमान शिक्षा में जो है तकनीकी ज्ञान पर अत्यधिक बल दिया जा रहा है, कहीं भी बालक की रुचि या उसके शिक्षा के प्रति प्रेम पर ध्यान नहीं दिया जाता। आज बालक को शिक्षा आनंद और खुशी के रूप में नहीं, बल्कि एक बोझ के रूप में मिल रही है। जिद्दू कृष्णमूर्ति ने बालक को शिक्षा देने का आधार बालक की रुचि और उसका विषय के प्रति प्रेम और आनंद पर विशेष ध्यान दिया है, ताकि बालक अपनी मूल प्रकृति के अनुरूप विकसित हो सके। जिद्दू कृष्णमूर्ति का कहना है कि सम्यक शिक्षा वह है जो विद्यार्थी को इस जीवन में चुनौतियों का सामना करने में मदद करे, ताकि वह जीवन को समझ सके, उससे हार न माने और संसार का सामना करने में समर्थ बनाए।
इसके लिए विद्यार्थी किसी शिक्षक पर निर्भर न रहकर स्वयं करके सीखे तथा अपना दीपक स्वयं बने, अपना रास्ता स्वयं चुने और अपने भीतर वह प्रज्ञा जागृत करे ताकि जीवन के संघर्षों की चुनौतियों का सामना करने के लिए वह सक्षम हो सके।
मैम, आप ये बताएँ कि जिस तरह से बाल अपराध आज बहुत ज़्यादा बढ़ रहे हैं, सोशल मीडिया पे बच्चे बहुत एक्टिव रहते हैं, अभी हम हाल की अगर बुली ऐप्स की घटनाएँ देखें तो छोटे छोटे बच्चे किस तरह की घटनाओं में लिप्त हैं, तो सोशल मीडिया क्या इन चीज़ों को बढ़ा रहा है और क्यों नहीं स्कूल जैसी संस्था उसको काउंटर कर पा रही है?
जी मैम, ये बात सच है कि आजकल ऑनलाइन एजुकेशन के कारण भी बच्चे संसार जो जितने भी संचार माध्यम है उनका प्रयोग अधिक करने लगे हैं। यही कारण है कि परिवार और स्कूली जैसी संस्थाओं का भी पर्याप्त असरकारी न होना। इसके अतिरिक्त परिवारों में जो बच्चों से भावनात्मक रिश्ते हैं वो छींच रहे हैं। प्रेम, वात्सल्य और स्नेह के अभाव में बच्चे संवेदन शून्य बनकर के हिंसा कर रहे हैं और विभिन्न अपराधों में लिप्त हो रहे हैं। बिना प्रेम और करुणा के जीवन एक रेगिस्तान बनकर रह जाता है। इस प्रकार के जीवन में मौलिकता नहीं रहती है। माता पिता एवं शिक्षक बच्चों के प्रति उदासीनता का भाव त्याग कर उनमें स्नेह, प्रेम, करुणा और सौहार्द के संचार से उनके स्व से परिचित कराएँ, तभी वह अपने प्रति, समाज के प्रति, राष्ट्र के प्रति व विश्व नागरिकता के प्रति अपने उत्तरदायित्व को समझ पाएँगे। माता पिता और गुरु का काम बच्चों के सपनों को उड़ान देने में मदद करना है, न कि खुद के सपनों को बच्चों द्वारा पूरा करने की चाहत रखना। जीवन सुंदर है और जीवन से महत्वपूर्ण कुछ भी नहीं, इस बात को हम हम सबको समझना होगा। बच्चों के नाजुक कंधों पर अपनी चाहतों के वज़न डालने से हमें बचना होगा। बच्चों को अपनी चाहतों के साथ जीने दीजिए, तभी शायद उनकी मासूमियत, उनकी संवेदनशीलता और सृजनात्मकता बच पाएगी और तभी शायद एक सुंदर समाज की रचना हो पाएगी। धन्यवाद।
क्या बात है, बहुत ही सुंदर विचार हैं और अगर ये जल्दी से जल्दी इम्प्लीमेंट हो जाए, अभी नई शिक्षा नीति लागू हुई है तो हो सकता है कि तमाम इन विचारकों के विचारों को उसमें शामिल किया जाए तो ये बहुत ही बेहतर होगा कि एक अच्छा समाज बने। तो डॉक्टर देवकी सिरौला, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इतने अच्छे विचार जो है जिद्दू कृष्णमूर्ति के साझा किए हमारे तमाम लिसनर्स और लर्नर के साथ में, आपका बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद। Thank you ma'am.
तो दोस्तों, आप सबने कार्यक्रम सुना, अगर आपको ये बातचीत पसंद आई हो, ये विचारक पसंद आए हों तो अपना फीडबैक हमें जरूर दीजिएगा। हमारा यूट्यूब चैनल है, फेसबुक पेज है हेलो हल्द्वानी नाम से, आपके फीडबैक का हमें इंतजार रहेगा। इसी के साथ अपने रेडियो मित्र सुनीता भास्कर को दीजिए इजाजत। नमस्कार।